Hey guys, welcome back to the channel The Alphabanker and my name is Shraak Chopra. So guys, I am pretty sure कि आज के वीडियो के लिए आप लोग बहुत ज़्यादा टाइम से वेट कर रहे होगे. Because guys, मेरे preparation days में भी, मैं हमेशा इस बात को लेके चिंता में रहता था और हमेशा कहीं न कहीं इस चीज को सर्च करता रहता था कि भाई मुझे free content कहां से मिल सकता है और उससे भी ज़्यादा important कि मुझे exam level का free content कहां से मिल सकता है अब guys 2018 में जब मैं preparation कर रहा था और आज 2021 में कुछ चीजे काफी change हो गई है आज अनकैडमी आपके पास है आज YouTube पे बहुत सारे teachers आ गए हैं जो आपको content प्रोवाइड कर रहे हैं बट still free content की आज भी बहुत ज़ादा कमी है और मैं आज भी देखता हूँ बहुत सारे बच्चे हमेशा tension में रहते हैं कि उनको preparation करने के लिए और practice करने के लिए proper exam level का content कहां से मिलेगा So guys अपने आज के वीडियो में हम total 5 ऐसे websites के बारे में बात करेंगे जो आपको total exact exam level का content provide करेंगे वो भी unlimited और वो भी बिलकुल free बिलकुल मुफ्त unlimited free content ये 5 websites आपको provide करेंगे Guys आगे बढ़ने से पहले मैं आपको आज का एक disclaimer दे देता हूँ कि आज का video किसी भी channel का promotion नहीं कर रहा है जो 5 websites मैं आपको बता रहा हूँ वो मेरे experience मैं आपको बता रहा हूँ किसी भी website का अज promotional video नहीं है ये बिलकुल unbiased to the heart video है मेरा जो मेरे experience के बाद मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है guys so without further ado let's move forward and let's make your preparation simpler So guys यहाँ पर मैंने अपना browser open कर लिया है अब एके करके पांचो websites तो visit कर लेते हैं So guys starting off with my first pick for today and very useful website would be exampandit अब guys यह एक नया platform है नई website है तो हो सकता है आपने इसका नाम सुना हो या हो सकता है आपने इसका नाम ना भी सुना हो बाई सुना है तो बहुत अच्छी बात है बट नहीं सुना है तो आपको आज एक वो हीरा मिल गया है वो कोहिनूर हीरा जो आपको preparation को चार चान लगा देगा अब देखो बाई यहां पर आपको हर subject के हर topic के unlimited quizzes available हो जाएंगे ठीक है बाई देखो current affairs के quizzes आपको यहां मिल जाएंगे अब current affairs में daily quiz लगाना है तो daily लगाओ मंतली लगाना है तो मंतली लगा लो chapter wise or section wise quizzes मिल जाएंगे बाई quantitative aptitude, reasoning, english, static, general awareness, banking quiz, computer aptitude इन सब के quizzes मिल जाएंगे but मेरा favorite चीज जो इस website की है वो है all pdfs बाई इनके पास इतना fabulous content है pdf का इतना भैतरीन content है pdf का that they will make you fall in love with them अगर मुझे मान के चलो किसी एक topic को search करना है for example data interpretation तो मैं data interpretation type करूँगा यह search बार पर जाऊँगा और search करते ही मेरे सामने इतने सारे content available हो जाएंगे अब भै मैं जिस पे भी चाहूँ उसको open करूँगा pdf डाउनलोड कर लूँगा और जब भी मेरा पढ़ने का मन करेगा मैं बाद में पढ़ लूँगा अब भै मुझे नहीं पता that how they people are actually affording such a fabulous platform for no cost भै यह लोग आपसे कभी भी कोई cost नहीं मांगेंगे सारा का सारा content आपके लिए free में available है और मेरे लिए तो I just love this website इनका content, इनका user interface इतना बहतरीन है that I keep visiting this website even today भै बहुत अच्छी website है जरूँ visit करना अगर अभी तक visit नहीं करा है तो तो भाई यह हो गया हमारा आज का pick number one अगर अपनी second pick की बात करें तो मेरा second pick रहेगा Aspiran Zone अभाई I am pretty sure कि आप लोगों ने इस website के बारे में जरूर सुना होगा भैज मेरी preparation days से लेके आज तक 2018 से लेके आज तक के 2021 में भी यह website ऐसी है जिसने बहुत ही भहतरीन तरीके से consistency दिखाई है और हर बार अपना content अपडेट करते गए है अब भाई आपको के करना है जैसे ही aspiran zone.com पे आ जाएंगे थोड़ा सा नीचे आना है यहां quiz zone आ जाएगा और quiz zone पे आपको सारे के सारे topic wise section wise quizzes available हो जाएंगे for example अगर मेरा favorite chapter या मेरा favorite topic के बात करें quantitative aptitude उस पर आके देख लेते हैं तो जैसे ही quantitative aptitude पे click करेंगे तो आपके सामने पूरा page खुल जाएगा तो यह रहा आपके सामने topic wise quizzes तो जिसके भी लगाना है for example चाहते हैं data interpretation का set लगाना तो data interpretation में click करिए और directly आके देखो total 153 sets यहां पे already uploaded है 153 set और total हर set में 10 question होते हैं मनला data interpretation के यहां 1500 से जादा questions already uploaded है और ऐसे ही बाकी सारे के सारे sections में भी और सारे के topics के भी भर भर के questions यहां पे available हैं और वो भी सारे के सारे questions most of them would be of exact exam level विलकुल exam level के questions ही आपको यहां पे देखने को मिलेंगे बहुत तो ही बहतरीन website है जरूर विजट करिएगा अगर अब यह तो हो गई quizzes की बात बट इनका एक और जो बहुत अच्छा feature है वो है इनका free mocks भाई free mocks पे click करो तो इनके अलग-अलग website के free mocks already यहां पे uploaded है तो जिस भी website का free mocks देना चाते हो उस पे click कर लो और यह आपको उस website के free mocks पे ले जाएगा तो भाई यह हो गई हमारी second pick की बात मतलब aspiring zone की बात अब थर्ड पिक की तरफ चलते हैं मेरा आज का थर्ड पिक है practice mocks अब प्रैक्टिस mocks का नाम सुनता ही तो आपको लगेगा कि सर यह तो एक mock test देने का website है यहां पे तो हम mock test देने आते हैं बट आप मेंसे बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि यह लो इंग्लिस section current affairs मान के चलो आपको इंग्लिस section का आज कोई quiz देना है English section पर आओ और total यहां पर 37 quizzes अविलेबल है prelims plus mains मतलब prelims की preparation करना चाते हैं तो prelims वाले पर click कर लो यह रहा prelims वाला और mains की preparation करना चाते हो तो यह रहा mains वाला गाइस बहुत ही useful रहेंगे यह सारे mock test यह सारे quizzes आपके लिए because यह सारे के सारे practice mock के quizzes up to the par which examination रहते हैं और कही सारे questions तो आपको examination के ऊपर के देखने को भी मिलेंगे मलब यहां पर आप exam level के अल्रेटी एक notch ऊपर की practice कर लोगे अगर practice mock के free quizzes वाले section को open करते हो तो ठीक है तो यह practice mock हो गया हमारा आज का pick number 3, pick number 4 की तरफ चले शाल भी, pick number 4 मेरा देख लेते हैं और भाई मेरा pick number 4 है आज का बहुत ही favorite, बहुत ही famous website smartkeeda अब यह website तो बहुत famous है, नया platform है, बट इसकी test series और भी ज़्यादा famous होती जा रही है और मैंने अपनी top 5 test series वाला जो वीडियो है, उसमें भी इनका test series है, test zone इसको include कर रहा था बहुत ही cheap है और इसके questions भी बहुत अच्छे level के रहते हैं Guys, अगर smartkeeda website की बात करें, तो जैसे ही smartkeeda.com open करेंगे, आपके सामने ही यह सारी चीज़े open हो जाएंगे Quant, Reasoning, English और यहां लिखा है Current Affairs, तो जिस भी section पर आना चाहते हो, for example, आज Quant का आपको quiz देना है, तो Quant पर click करो, और नीचे सारे topic wise चीज़े आपके सामने open हो जाएंगी Arithmetic में यह सारे topics है, Quant में यह सारे topic है, Algebra में यह सारे topic है, Immensuration में यह सारे topics है, मतलब भर-भर के content available है आपके पास, अगर smartkeeda से preparation करना चाहते हो, तो बहुत ही अच्छा platform है, और सारी की सारी चीज़ें आपको यहां पे भी free of cost available हो जाएंगी यह होगे हमारा pick number 4, अब आज के अपने last pick की बात करें, तो बही वो है मेरा affairscloud.com, अब जैसे ही affairscloud.com की बात आप लोग सुनोगे, तो बही आप लोग हमेशा बुलोगे कि सर यह तो current affairs का platform है, तो यहां हम current affairs की preparation करने आएंगे न वस, तो बही मैं आपको बता दूँ, यह exam, current affairs करते हुए सारे tabs है, आखरी वाले tab पे जैसे ही आओगे लिखा है more, more में लिखा है quizzes, quizzes में देखो, जैसे ही quizzes में क्लिक करोगे, आपके सामने section wise quizzes open हो जाएंगे, quantitative aptitude, reasoning questions, English questions, अगर reasoning question में क्लिक करोगे, तो देखो reasoning question में क्लिक करो, और आपके सामने बहुत सारे अलग-ल questions, बहुत सारे अलग-लग topics यहाँ पे अविलेबल हैं आपके लिए, मान के चलो आज आप चाहते हो कि बहुत सारे अपके सामने ऐसे sets open हो जाएंगे, यह website almost similar है आपके aspirant zone जैसे ही, but यह और भी ज्यादा useful है, because यहाँ बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे बहु content है, अब इस website की बस एक ही कमी है, कि यह लोग content को update जादा नहीं करते हैं, आज जो आपको content देखने को मिलेगा, वो आज भी 2019 का ही देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ देखो 8 April 2019, यह 25 April 2019, but content इनका बहुत शांदार है, बहुत ही बहुत ही बहुतरीन content लेके आते हैं यह 5th website that will be giving you exam level content unlimited data, ठीक है, so guys, आज का यहाँ हमारा session खतम होता है, यह थी हमारी 5 picks, मेरी 5 favorite websites, जो आपको free में content available कराएंगी, do let us know कि आपको आज का session कैसा लगा, अगर पसंद आया, then do like and share the video, और अपने सारे के सारे friends के साथ, इस session को शेर जरूर करें, और उनको भी बोलें कि वो भी आगे इस session को share करें, जिससे जादा से जादा लोगों तक आपका favorite channel The Alfa Banker पहुंच सके, और जादा से जादा लोगों की मदद हो सके, so guys, यह हमारी websites की बात हो गई, अब अगर online YouTube पे आपको free content चाहिए, तो हमने एक नया series चालू करा है, जिसका नाम है Champion Series, guys, इस series में हम exam level का main content यहाँ पे लगातार follow कर रहे है, guys, अगर आप किसी भी banking या insurance examination की preparation कर रहे है, और आप prelims को लेके tension में है, तो आपको tension बिलकुल लेनी की ज़रूत नहीं है, because Champion Series आपके सारे tensions बिलकुल खतम कर देगी, guys, यहाँ पे हम prelims के regarding हर वो topic को cover कर रहे है, जो तीनोई sections, that is English quant or reasoning में पूछा जा सकता है, और हर नए pattern के question को हम बहुत बार revise कर रहे हैं, बहुत बार अपने content को update भी करते जा रहे हैं, तो बहुत exclusive content आपको देखने को मिलेगा, अगर आप इस बार की अपने preparation को लेके serious हैं, और इस बार अपने selection को लेके serious हैं, तो Champion Series playlist को देखना बिलकु open करिये, playlist को play करिये, और एक से लेकि जितने भी sessions upload हो चुके हैं, वो सारे sessions को देखके, अपनी preparation को चार चान लगा लीजिए, so guys, I am pretty sure कि आप लोग को आज का session पसंद आया होगा, मैं आप से अलविदा लेना चाहता हूँ, see you in the next session, signing off, my name is Charak Chopra.